हेलो गाइस, आज हम इस designer blouse की cutting करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो ये इसमें देखिए कोई टक्स नहीं है, ये प्लीटिंग वाला blouse है। इसको किस तरह से cutting किया जाएगा इसको मैं दो तरीके से आपको बताऊंगा। दोनों में से जो आपको बेहतर लगे, आसान लगे, आप उसको फॉलो कर लेना, ठीक है। और ये साड़ी का जो ड्रेपिंग है इसका भी मैं थोड़ा सा ऐसा आइडिया से ड्राइंग करके आपको दिखाने वाला हूँ किस तरह से कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखिए किस तरह से मैं कर रहा हूँ, वैसे आपको कर सकते हो। ये बैक में भी प्लीटिंग है, फ्रंट में भी है, जैसा भी है हम वैसा सेम टू सेम करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और यहाँ पे तीन तीन इंच पे एक मार्किंग करके हम सीधा मार्किंग लगाएंगे, यानी कि यहीं पे हम एक सीधा निशान लगा लेंगे ताकि ये ओवरलैप करने के लिए हमको एक्स्ट्रा लेना है। तो ये फ्रंट का एक पार्ट मैं cutting कर रहा हूँ, दूसरा सेम टू सेम cutting होगा और उसके बाद में दोनों ओवरलैपिंग करके बनेगा। तो पहले ही ओवरलैपिंग का मैंने तीन इंच बढ़ा लिया है, इस तरह से आपको बढ़ा लेना है और फिर शोल्डर का मार्किंग करना है आपको। तो ये मार्किंग जो मैं लगा रहा हूँ शोल्डर के लिए, यहीं से हम लेंथ और डार्ट पॉइंट वगैरह जो भी है blouse का हम लेंगे और उसके बाद हम इसको कट करके आपको दिखाते हैं। फ्रंट पार्ट है ये, ठीक है। तो जो भी शोल्डर है सिक्सटीन इंच है तो आधा करके एट इंच पे निशान लगा लेना है आपको। और यहाँ पे लेंथ वगैरह जो भी है, लेंथ हमको मिला नहीं है तो अपने हिसाब से आप जो भी है लेंथ वगैरह निकाल सकते हो, डार्ट पॉइंट लगा सकते हो। तो मैं एक अंदाज से ग्यारह पे लगा रहा हूँ और लेंथ मैं सोलह पे लगा रहा हूँ। तो इसलिए जो है आपको अपने हिसाब से कर लेना है, जो भी आपका लेंथ होगा, आपका डार्ट पॉइंट होगा, उतने पे निशान लगा लेना है। अब आपको फुल बस्ट का सेंटर निकालना है, तो आपका 46 है, फुल बस्ट है, तो उसको आप टेन से डिवाइड करोगे तो जितना भी होता है साढ़े चार इंच के करीब होता है। तो एक दो सूत कम लगाओगे तो चलेगा। इस तरह से लगा लेना है जैसे मैंने लगाया है। और निशान को थोड़ा हम बराबर कर लेंगे, यानी बड़ा कर लेंगे ताकि बराबर आपको समझ में आए, इसलिए हमने बड़ा कर लिया है। तो वेस्ट वाली लाइन को मैं लंबा कर लिया हूँ, बाद में हम इसका यूज़ कर लेंगे, ठीक है। अभी क्या करना है, हमको शोल्डर देखना है, तो शोल्डर एक इंच हमको डाउन कर देना है। तो इस तरीके से एक इंच करके निशान लगा लो और यहाँ पे आके तीन पे या पौने तीन पे आप एक निशान लगा लो नेक की ब्रॉडिंग का। अब ये क्या करेंगे, दोनों निशानों को हम इस तरह से मिला देंगे, यानी शोल्डर का स्लोप हमारा हो जाएगा। तो इस तरह से आपको कर लेना है। अभी आर्मोल का लेंथ निकालना है तो सेवन इंच पे ही निकालो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे अपर चेस्ट नाप लो, तो जो भी आपका अपर चेस्ट है फोर्टी टू, तो यहाँ पे साढ़े दस पे निशान लगा लेना है आपको। और इस तरह से जितना भी है उसका फोर से डिवाइड करके लगाना है साढ़े दस पे। तो अभी मैंने बराबर पे लगाया है, डाट लगाना होगा तो हम बढ़ा लेंगे बाद में। अब क्या करना है, डाट को सीधा करना है, जो नीचे का जो भी हमने ब्रॉडिंग लिया था उसको स्ट्रेट कर लेना है बिल्कुल, और एक एक इंच का डाट यहाँ पे लगा देना है। लगाना है तो लगा सकते हो, डायरेक्ट प्लीट का भी कर सकते हैं। तो अगर आपको लूज लूज बनाना है तो यहाँ डाट्स के साथ करना है। तो मैं दोनों तरीके आपको बता दे रहा हूँ। और एक तीसरा तरीका ये है कि बिल्कुल जो है डमी पे जाके उसको प्लीटिंग करके फैब्रिक को बिठाएंगे, वो ज़्यादा बेहतर होता है। आपके पास अगर डमी है तो बहुत ही बेहतरीन है, उस तरह आपको कर लेना है। तो मैं देखिए यहाँ पे डाट को माइनस करके इस तरह जो भी हमारा वेस्ट है फोर्टी इंच, तो टेन पे निशान लगा लिया मैंने। तो इस तरह से डाट के साथ लगाया, छोटा डाट लगाया मैंने नीचे।
दो इंच के करीब है, उससे भी थोड़ा कम ही है, ज़्यादा नहीं है। अब यहाँ पे क्रॉस फ्रंट का निशान लगाएंगे तो जो भी शोल्डर नापे थे आठ इंच पे, तो यहाँ साढ़े सात पे निशान लगा लेना है, आधा इंच कम करके लगा लेना है। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो भी हमने सात इंच पे निशान लगाया था उससे मेजर करके देखेंगे कि ये बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर ये बराबर है तो ठीक है, कम ज़्यादा है तो आप यहाँ पे ऊपर नीचे करके कम ज़्यादा कर सकते हो। तो मैंने देखा तो बराबर ही था, तो दो इंच शोल्डर मैंने यहाँ पे माइनस कर दिया। अभी माइनस करके हमको लगाना है और यहाँ पे पौने दो इंच के करीब, डेढ़ इंच के करीब शोल्डर का सिम मैंने ले लिया है। और जो भी आपका नेक है नाइन इंच है तो उस पर निशान लगा लेना है। तो ये मुझे measurement मिला है नाइन इंच का, तो नाइन इंच पे मैंने निशान लगा लिया है। और इस तरह से शेप दे के एक वी शेप दे सकते हो, स्ट्रेट भी दे सकते हो और थोड़ा शेप में भी जा सकते हो, तो आपकी मर्जी है, जैसे जाना है आप जा सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एक निशान लगा लेना है नेक का। ये ओवरलैपिंग पार्ट में हमारा जो है नीचे का पार्ट बढ़ जाएगा और वहाँ पे नेक जो है लाइन के ऊपर ख़त्म होगा, जो भी हमने measurement लिया है। अब यहाँ पे मैं शेप लगा के दिखा रहा हूँ आर्मोल का। अगर इस तरह से भी आप cutting करते हो तो हो जाएगा, कोई बात नहीं है। तो इस तरह से भी कर सकते हो। अगर डाट के साथ करना है कि आर्मोल में और अच्छी तरह से चिपक के बैठे तो आपको यहाँ पे डाट की तरह लगा लेना है। तो एक इंच का डाट हम लगा लेंगे यहाँ पे, तो आर्मोल हमारा टाइट हो जाएगा, एकदम अच्छी तरह बैठ जाएगा। तो इस तरह से लगा लेंगे तो हमको यहाँ पे थोड़ा चेस्ट पे, अपर चेस्ट पे बढ़ाना पड़ेगा। तो इस तरह से मैं एक इंच का लगा रहा हूँ, आप इस तरह से लगा के और अभी निशान को बराबर कर लेंगे। यहाँ पे जितना भी है उधर का वो इधर हम बराबर कर लेंगे। अब उसके बाद हम जो है शेप को चेंज चेक करेंगे कि बराबर आया है या छोटा आया है। अगर छोटा आया है तो आप थोड़ा बढ़ा सकते हो नीचे की तरफ। तो इस तरह से यहाँ से शेप करके आप नीचे की तरफ बढ़ा सकते हो। तो ज़्यादा फर्क नहीं था इसलिए मैंने थोड़ा सा ही बढ़ाया नीचे। इस तरह से करके लगा देना है। इस तरह दो डाट पे ही हो जाएगा, तो ऐसा कर लेना है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आपको लूज लूज बस्ट पे चाहिए तो, अगर फिटिंग फिटिंग वाला चाहिए तो आपको डमी पे जाके कपड़ा लेके अच्छी तरह से pleating करके पैडिंग के साथ में किस तरह किया जाता है मैं एंड में बता दूंगा इस वीडियो के एंड में कि किस तरह से करेंगे तो बराबर होगा। अब देखिए मैंने वहाँ पे एक इंच ही माइनस किया सेंटर से, मतलब वो जो वेस्ट की लाइन है उससे हमने एक इंच ही शॉर्ट किया उधर। इस तरह से पॉइंट निकाल दिया डाट के ऊपर ताकि अच्छी तरह से ये बराबर जब क्लोज होगा तो अच्छी तरह बैठेगा। वैसे भी हमको pleating करके या cutting ही करना है, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे देखिए जितना भी आपको प्लीट लगाना है उतना इस तरह से निशान लगाते चले जाना है। ये डाट को क्लोज करके भी कर सकते हो, लेकिन पहले भी कर सकते हो। मैं आइडिया बता रहा हूँ आपको कि इस तरह से किया जाता है। ये बिना डाट के आर्मोल के और इसके बिना डाट का भी आप कर सकते हो। उसमें क्या थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा pleating ले लोगे तो बैठ जाएगा। तो मैं वो भी बता रहा हूँ कि आपको जैसे भी करना है आप कर सकते हो। तो बिना डाट का भी करोगे तो बेहतर है, ज़्यादा बेहतर वही रहेगा। लेकिन मैं ऐसा बता दिया आपको कि इस तरह करना है तो कर सकते हो, नहीं तो मैं एक एंड में आपको एक अलग तरीका कपड़े पे बताऊंगा जो डमी पे सेट करके दिखा दूंगा आपको। तो देखिए इस तरह का निशान मैंने लगा लिया, अब cutting कर रहा हूँ। तो इस तरह से मार्किंग पे ही cutting करेंगे, कभी भी फर्मा मार्किंग पे ही cutting होता है। तो इस तरह से आपको कर लेना है, भले pleating वाला है लेकिन ये बराबर ही बैठेगा। जब इसको cutting करके क्लोज करेंगे तो ऑटोमेटिक ये बराबर बैठ जाता है, कोई दिक्कत नहीं आता है। तो देखिए मैं किस तरह से डाट को क्लोज करके फिर मैं cutting कर रहा हूँ। तो इस तरह से आपको कर लेना है। चार इंच का आपका फ़र्क है, इसलिए जो है अपर चेस्ट और चेस्ट में इसके लिए मैं डाट के साथ cutting कर रहा हूँ, नहीं तो डायरेक्ट प्लेन कर लेता। अगर आपको डाट नहीं लगाना है तो प्लीटिंग थोड़ा बड़ा बड़ा मारना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिक ये बैठ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो इसलिए जो है मैं अभी दो तरीके आपको बता रहा हूँ। तो इसलिए जो है डाट लगाओगे तो भी ठीक है, डाट के बिना करोगे तो भी ठीक है, वो भी हो जाता है। तो आपको क्या करना है कि प्लीटिंग ज़्यादा बड़ा बड़ा लेना पड़ेगा तो आराम से बैठ जाएगा। तो सारे निशानों को इस तरह से cutting कर लेंगे, क्लोज कर लेंगे। बाद में हम इसको जो है दूसरे पेपर पे चिपका के आपको ऐसा फैला फैला के प्लीटिंग का पार्ट आपको दिखा देंगे। तो इस तरह से होता है, लेकिन ये तरीका इतना परफेक्ट नहीं होता है जो हमको चाहिए। जो चाहिए वो डमी पे ही होगा। तो डमी पे आपका भले साइज़ बड़ा हो छोटा हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको उस तरह का साइज़ सेट करके पैड लगा के कप्स वगैरह लगा के उस पर आप सेट कर सकते हो। भले आपका साइज़ बड़ा हो छोटा हो, फ्रंट का पार्ट एक जो है अच्छी तरह सेट करके बिठा सकते हो। पूरा पीस तो नहीं बिठा सकते क्योंकि वो साइज़ में डमी नहीं आता उतना बड़ा, तो आपको फ्रंट का पार्ट एक कर सकते हो। तो देखिए मैं किस तरह से क्लोज करके इस तरह से कपड़े पे मतलब वो कागज़ पे चिपका के इस तरह से मैंने कर लिया है। तो इस तरीके से आपको करके फिर इस क्लोज कर लेंगे तो इस तरह से ये बराबर सेम ऐसे ही हो जाता है। तो ये लूजिंग के साथ आपका बैठेगा, जैसे कि काफ़ी लूज अगर आपको बस्ट पे चाहिए तो उस तरह से ये कर सकते हो। इस तरह से टेप लगा लगा के आपको प्लीटिंग का पार्ट इस तरह सेट करना है। तो आप ऐसे भी ट्राई कर सकते हो। आपको अगर आप, आपके पास डमी वगैरह नहीं है, मैनिकॉन वगैरह, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, इसमें भी बैठ ही जाता है। हम लोग तो ऐसे भी बिठा देते हैं जब हमारे पास मैनिकॉन नहीं होता था, तो हम इसी तरह से करके और अपने कस्टमर का कपड़े जो है बनाया करते थे, तो बन जाता था, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं होता है। ठीक है, अभी देखिए मैं उसका नीचे का हिस्सा में दो बेल्ट जैसा दिखता है, दो पट्टी जैसा, उसका भी मैं यहाँ पे मार्किंग करके cutting कर लेता हूँ। हालांकि आप अलग अलग लगा सकते हो, लेकिन मैं एक साथ में cutting करके आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह का ये बनेगा तो कैसा दिखाई देगा। तो दो पट्टियाँ उसमें लगी हुई है, इमेज में आप देख रहे हो, एक नीचे वेस्ट पे है और एक वो शेप जो दिया हुआ है वो बस्ट के नीचे बिल्कुल उसका है। तो शेप को आप चेंज करना चाहो तो इस तरह पॉइंटेड भी कर सकते हो, और नहीं तो जैसा दिख रहा है वो राउंड जैसा दिख रहा है वैसा भी कर सकते हो। तो उस शेप में cutting करना पड़ेगा। तो आपको मैं दोनों दिखा देता हूँ। और जाके साइड में ये बराबर हो जाएगा, बैग में एक सिंगल जाएगा जो नीचे का पार्ट है या नीचे वाली पट्टी है वो कंटिन्यू चली जाएगी, यानी बैक के पार्ट में। तो इस तरह से ये फ्रंट का पार्ट जो है दो पार्ट में ये बॉडी जो है स्किन दिखाई देगा, जो भी बीच सेंटर में दिख रहा है, तो उस तरह से आपको करना पड़ेगा। तो ऊपर बेल्ट को आपको अलग से एक लगा के और ये नीचे वाला बेल्ट जो है अलग से उसमें सेट करके कर सकते हो। एक साथ में मैंने cutting भले किया है, आपको नहीं करना है, मैं तो ऐसे रख के दिखाने के लिए आपको कर दिया कि इस तरह कर सकते हो। तो बाद में हम इसको प्लेटिंग होने के बाद में जब दोनों पार्ट हमारे हो जाएंगे तो इस तरह से रख के और दोनों को जमा के और बिठा के पट्टी को रख के शेप निकाल के cutting करके बराबर, और उसके बाद उसमें हम फिट करेंगे तो अच्छी तरह से बैठेगा। तो कप्स वगैरह रख के नीचे और आप अच्छी तरह से चेक करके बैठाओगे तो बैठेगा। तो देखिए मैं थोड़ा शेप इसका हल्का सा चेंज कर दिया हूँ, तो इस तरीके से चेंज कर सकते हो आपको करना है तो।
मैं नहीं करना है तो कोई बात नहीं, जैसे मैं मैंने cutting किया था वैसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो अभी मैं ये cutting कर देता हूँ। ये जो भी हमारा एक्स्ट्रा है इसको मैं इस तरह से cutting करके निकाल दूंगा। तो ये इस तरह से पेपर मैंने पीछे से हटा दिया। तो इस तरह से कप्स लगा के आप सेट करोगे तो बैठ जाएगा। तो इस तरह भी आप कर सकते हो, लेकिन ये थोड़ा ताम जाम वाला है। लेकिन simple तरीका मैं बाद में एंड में बताता हूँ आपको कि बिल्कुल simple, अगर आपके पास डमी नहीं है और आप इससे जुड़े हुए हो, इस इस काम से जुड़े हो, तो आपको डमी रखना चाहिए। परफेक्ट सेटिंग, परफेक्ट फिटिंग उससे ही आता है। तो हम जो भी ये सब काम करते हैं वो बराबर रखते हैं इसके लिए। तो ये मेरा cutting हो गया। अब मैं बैक का cutting करके दिखा देता हूँ, क्योंकि मैंने सारे पेपर cutting कर लिए। अब मैं बैक का cutting अलग से कर देता हूँ। तो जितना शोल्डर मैंने लिया था उतना ही मैंने लिया है, और यहाँ पे जितना माइनस मैंने किया था उतना ही माइनस किया। थोड़ा ज़्यादा कर लेना है इसको, क्योंकि डीप नेक है तो आधा इंच ज़्यादा मैंने कर लिया, यानी कि फ्रंट में दो इंच किया था, इसमें मैंने ढाई इंच कर लिया। और इस तरह से रख के हम पहले क्या करेंगे, फ्रंट के पार्ट को इस तरह से हम बराबर कर लेंगे। और बराबर करने के बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो भी निशान हमारा है अपर चेस्ट का, वहाँ पे एक निशान लगा लेना है इस तरह से। तो ये बराबर हमारा हो गया। अब इसको हटा लेना है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एक इंच नीचे उतार देंगे। तो नीचे उतारेंगे तो ही अच्छी तरह बैठेगा। और जो भी हमारा अपर चेस्ट है उसको नाप लेंगे और उसके हिसाब से हम निशान लगाएंगे। तो आपका अपर चेस्ट 42 है तो साढ़े दस पे निशान आपको लगा लेना है। और वहाँ से इस तरह से रख के नीचे की तरफ एक निशान लगाएंगे, यानी साइड को बराबर करके। तो इस तरह से बैक का लेंथ हमारा निकल जाएगा। तो इस तरह बैक का लेंथ निकाल लेना है। और जितना हमारा है वो देखिए, मैंने नापा नहीं था साढ़े दस, तो अभी नाप रहा हूँ मैं। तो इस तरह से बराबर कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर डाट लगाना है तो पौना इंच के करीब लगाना है, और नहीं लगाओगे तो, तो भी चलेगा। तो ये बहुत ज़्यादा इसमें शेप नहीं है, तो इसलिए आपको क्या करना है, बिना डाट का भी कर सकते हो। डाट लगाना है तो इस तरह दो मार्किंग करो और यहाँ पे लगा लो। और डाट को अगर ख़त्म करना है तो मैं अभी अब बताता हूँ आपको कि किस तरह से ख़त्म कर सकते हो। बिना डाट का भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, क्योंकि बैक का जो पट्टा है वो अलग से लगाएंगे तो ये बराबर हो जाएगा। क्योंकि जब हमने देखा है इमेज में तो उसमें अलग से लगा हुआ है। अलग से पट्टा लगाएंगे तो उसमें क्या होगा कि परफेक्ट जो है ओपनिंग एक साइड में होगी, सेंटर में नहीं होगी। तो आपको क्या करना है, वो पट्टा अलग से लगा लेना है। देखिए मैं इस तरह से अभी इसको कम कर लिया, जितना हमारा वेस्ट है उसको फोर से डिवाइड करके, और मैंने इस तरह cutting कर दिया। तो डाट के बिना मैं कर रहा हूँ इसको। तो देखिए मैं किस तरह कर रहा हूँ, इस तरह आप कर सकते हो। तो मैंने बोला वो बैक का जो पट्टा दिख रहा है आपको बैग में, वो पूरा पट्टा एक साथ लगाओ, जितना भी लगाना है। तो आपको क्या है कि वेस्ट के हिसाब से उसको बराबर कर लेना है। इस तरह cutting करके, और पट्टे को एकदम साफ निकालना है तो हटा दो और अलग से अटैच करके बना दो। तो क्या होगा कि उसमें सेंटर में जॉइंट नहीं आएगा। मैं क्या बोल रहा हूँ कि सेंटर में हुक नहीं आएगा, आपके एक साइड में आएगा, कोई भी साइड में आप कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए इस तरह का cutting करेंगे तो ऐसा दिखेगा, और पट्टे को हटा देंगे तो ऐसा दिखेगा। अलग से आप वहाँ पे जितना बड़ा चाहिए आप लगा सकते हो, जितना भी वो वेस्ट के अंदर अच्छी तरह फिट बैठता है, ठीक है। तो इस तरह से हो जाएगा cutting. अब मैं क्या करूँगा, आपको जो है दूसरा तरीका बता रहा हूँ, जिस तरह से हम करते हैं उसको बता रहा हूँ। यानी कि इस तरह का करेंगे तो ज़्यादा आसानी से हो जाता है। तो देखिए मैं किस तरह से cutting कर रहा हूँ, इस तरह बढ़ा बढ़ा के cutting कर लिया मैंने।
और अभी मैं इसको डमी पे लगा के सेट करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए मैंने कितना बढ़ाया है, जो भी एक्स्ट्रा होगा हम बाद में निकाल लेंगे। तो आपको एक पार्ट इस तरह से cutting करके सेट कर लेना है, फिर दूसरा रख के सेम टू सेम कर लेना है। अभी मैं वो पार्ट दिखा दे रहा हूँ जो ये साड़ी का ड्रेपिंग आप देख रहे हो। तो इस ये भी उन्होंने मैडम ने मुझे पूछा था कि ज़रा इसका आइडिया बता देना कि कैसे होगा। तो मैं ड्रेपिंग करके नहीं दिखा रहा हूँ, इसमें मार्किंग करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह cutting करोगे तो आपको बराबर जो है ये आ जाएगा। तो देखिए मैंने आपको इस तरह से एक निशान लगा लिया। तो जो भी लेंथ रखना है आपको, यानी स्कर्ट से ये शॉर्ट लेंथ है, तो उससे कितना शॉर्ट करना है आप देख लेना, उतना करके और थोड़ा pleating, उसमें pleating में देखिए थोड़ा सा रिंकल आया है तो उसको क्या करना है, बढ़ा लेना है। और यहाँ पे जो भी आप देख रहे हो सेंटर में जो उतना पार्ट दिखा है उतना छोड़ के छः सात इंच कपड़ा और इस तरह से राउंड का निशान लगाना है। और ये पार्ट जो देख रहे हो यहाँ पे जो मैं हाथ से कर रहा हूँ, ये पार्ट टोटल pleating का पार्ट होगा। तो इस तरह से आपको pleating pleating कर लेना है, यानी कि सारे pleating आप फ्रंट में देख रहे हो ये सब pleating बैठेगा, तो ऑटोमेटिक इस तरह से आ जाएगा। तो मैं एक ड्राइंग करके आपको दिखा देता हूँ कि ड्राइंग में स्कर्ट किस तरह का है और ये किस तरह का दिखाई देगा। तो समझ लीजिए ये फ्रंट है, ठीक है। अब यहाँ पे हम यहाँ पे लगाएंगे तो आप सेंटर में लगाना है सेंटर में लगाओ, साइड में लगाना है लगाओ। तो इस तरह लहराते हुए ये जाएगा साइड तक, ठीक है। जो भी लेंथ रखना है वहाँ पे आ जाएगा। अब ये जो है मैंने थोड़ा सीधा खींचा था, वही निशान जो है वहाँ पे मैंने पहले नीचे छोड़ा है, जो pleating के पहले छोड़ा है, ठीक है। और ये ऊपर का पार्ट है, ये वेस्ट का पार्ट है। इस तरह से ये वेस्ट में अच्छी तरह से ये वेस्ट का पार्ट आगे से पीछे यानी कि सेंटर तक जाएगा। और यहाँ का पार्ट किस तरह cutting करना है, इस तरह से आप यहाँ पे क्रॉस कर सकते हो। तो जैसे मैं निशान लगा रहा हूँ इस तरह से आपको यहाँ पे pleating मारना है, यानी गेदर आएगा। तो यहाँ पे इतना करना है तो यहाँ गेदर कर लो, या तो बड़ा गेदर चाहिए आपको तो सीधा डायरेक्ट वो कॉर्नर पे ले जाओ, जो नीचे हाथ के नीचे कॉर्नर दिख रहा है वहाँ पे लेके जाओ, तो आपका जो है नीचे का पार्ट भी सीधा हो जाएगा। तो उस तरह करना है तो उस तरह कर लो, नहीं तो इस तरह का शेप दिखाई देगा ये बाद में। लेकिन यहाँ पे गेदर आएगा तो ये ऐसा दिखाई देगा। लेकिन cutting हमको यहाँ नहीं करना है, cutting हमको वहाँ पे करना है जहाँ मैंने एंड किया है वहाँ पे, वो पूरा लेंथ है उधर। तो आपको वहाँ करना है तो वहाँ करो, या तो नीचे की कॉर्नर पे आप अच्छी तरह से वहाँ cutting कर लो। तो दूसरा भी मैं इस तरह का ड्राइंग करके दिखा रहा हूँ बैक का हिस्सा। तो इस तरीके से बैक के पार्ट में किस तरह दिखाई देगा वो आप देख लो, ठीक है। तो ये जो है इस तरह से घूम के आएगा और यहाँ पे आके गैदरिंग आ जाएगा, इस तरह से गेदर आ जाएगा। तो ये पार्ट जो है गैदरिंग करोगे तो ऑटोमेटिक वो सेम टू सेम आ जाएगा। और यहाँ पे जो है आपका pleating का पार्ट फ्रंट में दिखाई देगा इस तरह से, और नीचे पूरा लहराता हुआ नीचे की तरफ आएगा। तो नीचे का स्ट्रेट है एकदम बिल्कुल है, वो pleating जब आप क्रॉस pleating मारोगे तो अच्छी तरह से वो बैठता जाएगा, फॉल की तरह गिरेगा। और ये लचक कपड़े में होना चाहिए, जैसे कि कोई भी स्ट्रेचेबल फैब्रिक है उसमें बनाओगे तो ज़्यादा लुक आएगा। तो आप देख के इस तरह से कर लेना। और लेंथ मैंने जो ड्राइंग किया है वो आपको देख लेना है कितना लेंथ चाहिए, उससे पाँच छः इंच एक्स्ट्रा रखना है आपको, तब जाके ये बराबर थोड़ा सा फॉल मारते हुए अच्छी तरह से घूमते हुए बैठेगा सेंटर में, ठीक है। तो ये सेम टू सेम बैठ जाएगा, आप ट्राई कर लेना इस तरीके से, तो बराबर एकदम फॉल की तरह ये लेबलिंग आ जाएगा, जो भी लेंथ चाहिए आ जाएगा। तो ये डमी पे ही बनता है, ऐसे नहीं बनता है, लेकिन मैंने ड्राइंग कर दिया है कि इस तरह cutting करके आप उस पर ड्रॉ डमी पे भी सेट करना चाहो तो अच्छी तरीके से सेट कर सकते हो। तो इस तरह का रफली cutting करके आप pleating कर करके चेक कर लो, उसमें एकदम फर्स्ट क्लास बेहतरीन बैठ जाएगा, आपको ज़रा भी टेंशन नहीं होगा, एकदम बेहतरीन इत्मीनान से बैठ जाएगा। अब जो लेंथ रखना है आपको रख लेना है, कोई वो नहीं है, pleating के ऊपर है, जितना आप ज़्यादा रखना चाहोगे उतना pleating मारोगे उतना ही ज़्यादा होगा वो। Pleating कम रखोगे तो कम आएगा, तो उस हिसाब से आपको करना है। तो इसका मैं कोई measurement नहीं बता रहा हूँ कि कितना इंच कपड़ा यानी कितना मीटर इसमें लगेगा, तो आप अपने हिसाब से देख लेना कि pleating बिठा के कि कितना ये फॉल के साथ में अच्छी तरह बैग में जाके फॉल के साथ बैठ रहा है, तो उतना आपको बिठा लेना है। और इस तरह से देखिए मैंने वहाँ पे लगा दिया एक निशान कि उस तरह का cutting होगा तो उतना राउंड नहीं होगा, आप एकदम एंड नीचे कॉर्नर पे जाओगे तो आपको एकदम स्ट्रेट ही मिलेगा, और नहीं तो इस तरह से यहाँ पे ख़त्म कर रहे हो तो थोड़ा सा राउंड लेके जाना पड़ेगा आपको लेंथ के बराबर में। तो इस तरीके से cutting कर लोगे तो परफेक्ट बैठेगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आपने समझ लिया होगा कि मैं किस तरह से क्या बताना चाह रहा हूँ। ये मैं ड्रॉपिंग करके बताता तो ज़्यादा समझ में आता, लेकिन मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मेरे पास अभी टाइम नहीं है, थोड़ा मैं बिजी हूँ, इसमें थोड़ा टाइम जाएगा, ठीक है। अभी देखिए मैं इसको दूसरा तरीका आपको blouse का बता रहा हूँ कि किस तरह से आप करोगे तो अच्छी तरह से बैठ जाएगा, यानी कि वो पेपर cutting करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो इस तरह से क्या करना है, मैंने देखिए 46 का ही कप्स लिया है और इस तरह से मैंने उसमें डमी में फिट कर रहा हूँ मैं। तो इस तरह से आपको कर लेना है, जो भी डार्ट पॉइंट वगैरह सेंटर आपका जहाँ निकलता है वहीं पे लगा के इस तरह सेट कर लेना है। और जो मैं कपड़े cutting करके आपको दिखाया था उसी को सेट कर रहा हूँ। तो ऊपर पहले पिन फंसा लेना है अच्छी तरह से और इसके बाद में हम यहाँ पे नेक को बराबर करेंगे। तो नेक का ओवरलैपिंग के साथ जहाँ नाइन इंच बनता है वहाँ पे ख़त्म, वहाँ पे बराबर कर लेना है और इस तरह से नीचे पिन लगा देना है। और यहाँ पे आर्मोल को भी टाइट करते हुए यहाँ भी लगा लेना है साइड में, यानी जो भी आपका आर्मोल है वहाँ पे लगा लेना है। तो ये ऊपर का ये क्लीन हो जाएगा, बचेगा नीचे का। तो नीचे जो भी झोल आ रहा है आपको pleating करना है। तो इस तरीके से pleating करते हुए जाना है। तो देखिए इस तरह से मैं लगा रहा हूँ, चार प्लीट में ख़त्म करना है तो चार में करो, तीन में करना है तीन में करो, ज़्यादा करना है, ज़्यादा लूज चाहिए तो ज़्यादा ज़्यादा pleating मार के आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तरीके से आप बनाओगे तो ज़्यादा बेहतर बनेगा, परफेक्ट बनेगा। तो ये तरीका बहुत ही आसान भी है और बहुत ही ईजी भी है। लेकिन आप उस तरह से पेपर cutting करोगे थोड़ा झंझट है और थोड़ा उसमें थोड़ा शक होता है, बैठेगा नहीं बैठेगा, उसमें थोड़ा सा खतरा होता ही होता है। लेकिन ये तरीके में कोई ख़तरा नहीं होता, एकदम परफेक्ट बैठ जाता है। तो देखिए मैं तीन प्लेट मारा, ये चौथा मार दिया, ठीक है। इस तरह से आपको जितना प्लेट चाहिए कर सकते हो। Pleating को भी इधर उधर सरका सकते हो, अपने तरीके से चेंज कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि जो मैंने मारा है वही मारना है, या इमेज में जो दिखता है वही मारना है, जो आपको बेहतर लगे यहाँ सेट कर सकते हो। अब साइड को हम यहाँ पे क्लीन कर लिए। अब इसको क्या करना है, आपको निशान लगा के cutting कर देना है। तो देखिए किस तरह का शेप दिख रहा है। अब आपको जितना चाहिए लेंथ, जितना पे भी बिठाना है यहाँ पे मार्किंग करो, cutting कर दो। तो मैं तो डाक डाक ये कर देता हूँ ये मार्कर से, लेकिन आपको मार्कर से नहीं करना है, आपको चौक से करके, पेंसिल से करके आपको सेट करना है। लेकिन मैं आपको दिखाने के लिए इस तरह से एक मार्किंग करके आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह से ये cutting करके इसी में बेल्ट फिट कर देंगे, यानी ऊपर का जो बेल्ट दिखता है राउंड वाला उसमें फिट कर देंगे तो बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो जैसा ये है वैसा दो पार्ट सेम सेम बनेगा और दोनों दोनों को एक जैसा जब बिठाएंगे तो सेम टू सेम इमेज जैसा हो जाएगा। तो बहुत ही इजी तरीका है। इस तरह से आपको क्या करना है कि निशान को लगा के cutting करके निकाल देना है और वहाँ पे पिनिंग लगा के और पिनिंग के साथ ही उतार के मशीन पे इस तरह जमा के आप सेट कर सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से, मतलब बिना कोई अस्तर उस्तर लगाए। इसके दो तरीके हैं, या तो अंदर का ब्लाउज अलग बना के ऊपर से इस तरह से प्लीटिंग का पार्ट दे सकते हो, यानी कि समझो अंदर प्रिंसेस कट आपने दे दिया है और इस तरह का सेम टू सेम cutting करके अंदर का इनर जैसा, और उसके बाद ये प्लीटिंग का पार्ट बिठा के उस पर भी सेट कर सकते हो। तो दो तरीके होते हैं, आपको ऐसे चाहिए तो ऐसे भी बिठा दो और नहीं तो उस तरह करोगे तो और भी बेहतरीन बैठेगा। तो इसके बनाने के दो दो तरीके हैं, एक तो परफेक्ट फिटिंग वाला बना के और उसके ऊपर इस तरह से सेम उसी कपड़े पे यानी लाइनिंग को सेट करके उसके ऊपर ये जमा देना है। तो यानी कि लाइनिंग, मेरा कहने का मतलब लाइनिंग जो है बिल्कुल बना के प्रिंसेस कट शेप में और उसको जमा के इस तरह pleating करके उस पर बिठा दोगे, वो ज़्यादा बेहतर होगा, अंदर से भी कंफर्ट होगा, ऊपर से भी कंफर्ट होगा, यानी कि पैड भी कप्स भी अच्छी तरह से लगा सकते हो। तो इस तरह से आप कर सकते हो। तो मैं stitching का वीडियो नहीं बना रहा हूँ, इतना मेरे पास ऑर्डर होता तो मैं stitching कर करके दिखा देता। तो इस तरह से कर लोगे और यहाँ पे बेल्ट वगैरह आ जाएगा, सेम हो जाएगा। तो ये मेरा cutting cutting करने का आइडिया है। ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो देखिए किस तरह का बैठा है, इस तरह से आपको बना लेना है। तो उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।